Hello friends, welcome to Indian GS. तो फ्रेंड्स, आज हम लोग jharkhand के महान स्वतंत्रता सेनानी बाबा तिलका मांझी के बारे में डिटेल इंफॉर्मेशन जानेंगे। इनके द्वारा किए गए महान कार्यों को आज इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो चलिए जानते हैं इनके बारे में। तिलका मांझी तिलका मांझी जी का जन्म सुल्तानगंज, जो कि बिहार में है, वहां पर हुआ था और इनका गांव का नाम था तिलकपुर गांव था इनका, जहां पर इनका जन्म हुआ था। और इनका जन्म हुआ था 11 फरवरी 1750 ईस्वी को हुआ था इनका जन्म। और इनकी मृत्यु की तिथि है, मतलब शहादत तिथि है, 13 जनवरी 1785 को इनकी शहादत हो गई थी। अब देख लेते हैं मैप में कि सुल्तानगंज कहाँ पर है और तिलकपुर गांव ये सभी कहाँ पर है। तो इस सुल्तानगंज ये भागलपुर डिस्ट्रिक्ट है। भाग-, भागलपुर डिस्ट्रिक्ट में यहाँ पर आपको दिख रहा होगा ये सुल्तानगंज है यहाँ पर। और ये सुल्तानगंज जो है वो गंगा नदी के किनारे बसा हुआ है। ये काफी इंपॉर्टेंट है, मैं बेस्ट क्वेश्चन बन सकता है कि सुल्तानगंज किस नदी के किनारे बसा हुआ है। और ये है बिहार डिस्ट्रिक्ट, यहाँ पर भागलपुर, ये है भागलपुर। तो ये रहा बिहार का मैप और सुल्तानगंज का मैप। तो चलिए अब आगे जानते हैं इनसे रिलेटेड और भी कुछ महान अच्छे अच्छे तथ्यों को। तिलका मांझी राजमहल क्षेत्र के संथालों से संबंधित है, मतलब ये राजमहल क्षेत्र से संबंधित थे। तिलका मांझी किशोर अवस्था से ही स्वभावनिष्ठ व्यक्ति तथा स्वतंत्र के पोषक थे। इसी कारण इन्होंने क्या किया कि अंग्रेजों का जो शोषण अत्याचार होता था उनके विरुद्ध इन्होंने कड़ी कार्रवाई की और उनके विरुद्ध विद्रोह भी किया। अब आगे देखते हैं, तिलका मांझी के विद्रोह का केंद्र भागलपुर के निकट वनचरीजोर नामक गांव था। यहाँ से इन्होंने अपना विद्रोह किया करते थे अंग्रेजों के खिलाफ। तिलका मांझी अपने विद्रोह के प्रसार हेतु सखुआ पत्ता का प्रयोग संदेश के रूप में करते थे। सखुआ पत्ता जो साल का वृक्ष होता है उसका जो पत्ता होता है उसमें इन्होंने अपने मैसेज को लिख लिख के अपने अनुयायियों को पहुंचाया करते थे और उनसे मैसेज प्राप्त किया करते थे और अंग्रेजों के विरुद्ध इसी तरह उन्होंने लड़ाई आरंभ किया था। अब आगे देखते हैं, तिलका मांझी अंग्रेजों के विरुद्ध संगठित होकर लड़ाई प्रारंभ की थी। मतलब इन्होंने एक अपना संगठन बना लिया था और उसमें लीड रोल निभा रहे थे तिलका मांझी जी। तिलका मांझी गुरिल्ला युद्ध में दक्ष थे। गुरिल्ला युद्ध कहने का मतलब कि आके मार के भाग जाना।
अंग्रेज अधिकारी क्लीवलैंड इन्हें आतंक का पर्याय मानता था। मतलब जो अंग्रेज अधिकारी जो थे क्लीवलैंड, इन्होंने इनको आतंक कह के बुलाते थे। अब गुरिल्ला युद्ध के बारे में कुछ और इन्फॉर्मेशन हम लोग जान लेते हैं कि गुरिल्ला युद्ध एक्चुअली में होता क्या है, इसमें किस प्रकार की युद्ध नीति अपनाई जाती है और कैसे अपने दुश्मनों से लड़ा जाता है। गुरिल्ला युद्ध जिसे हम हम लोग गेरिया युद्ध भी बोला जाता है, जो छापामार के अर्थ में प्रयुक्त होता है। मतलब इसका मतलब क्या होता है, छापामार युद्ध होता है। और यह एक स्पेनिश भाषा का एक शब्द है गुरिल्ला। स्पेनिश भाषा में इसका अर्थ होता है लघु युद्ध, मतलब जो छोटा मोटा युद्ध जिसको हम कह सकते हैं, कोई लार्ज स्केल का ये युद्ध होता नहीं है, एक छोटी सी टुकड़ी के द्वारा लड़ा जाता है, छोटी सी सेना के द्वारा। मोटे तौर पर छापामार युद्ध अर्धसैनिकों की टुकड़ियों अथवा अनियमित सैनिकों द्वारा शत्रु सेना के पीछे या पार्श्व में आक्रमण करके लड़ा जाता है। मतलब ये छोटा मोटा लड़ाई किया जाता है और इसमें क्या होता है कि इसमें छोटा मोटा लड़ाई होता है, लेकिन दुश्मन को बहुत ही ज्यादा नुकसान पहुंचाया जाता है, क्योंकि दुश्मन को पता भी नहीं चलता है कि कब युद्ध किया गया है। अब अगला पॉइंट है, शिवाजी को भारत के भीतर गुरिल्ला युद्ध का जनक माना जाता है। ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि गुरिल्ला युद्ध का जनक भारत में किसको माना जाता है, तो ये शिवाजी जो थे उनको माना जाता है। अब आगे देखते हैं, तिलका मांझी ने क्लीवलैंड को तेरह जनवरी सत्रह सौ चौरासी को अपने तीरों से मारा था। मतलब इन्होंने अपने तीर धनुष जो होता है उनसे इन्होंने क्लीवलैंड को तेरह जनवरी सत्रह सौ चौरासी को मार गिराया था। पूरे ब्रिटिश फौज में क्लीवलैंड की मौत से दहशत फैल गई थी। मतलब ये हाहाकार फैल गया था कि कैसे क्लीवलैंड को मार गिराया था और ये वगैरह। अठारह सौ पचास, सॉरी, सत्रह सौ पचासी में जौराह नामक जो पहाड़िया सरदार था, इन्होंने धोखे धोखे से अंग्रेजों के, अंग्रेजों को मतलब तिलका मांझी का जो रहने का स्थान था वो बता दिया। कुछ मतलब पैसों के लालच से इन्होंने बता दिया कि तिलका मांझी कहाँ पर है, तो वही उसी के अनुसार अंग्रेजों ने तिलका मांझी जी को पकड़ लिया। जिसके बाद क्या हुआ कि अंग्रेजों ने बरगद के पेड़ के पर लटकाकर इनको फांसी दे दी गई थी। ये जौरा नामक जो पहाड़िया सरदार था ये काफी गद्दारी गिरी किए हैं इस मामले में। अब आगे देखते हैं, तिलका मांझी को jharkhand के स्वतंत्रता सेनानियों में से प्रथम शहीद होने का गौरव प्राप्त है। मतलब jharkhand के जितने भी स्वतंत्रता सेनानी हैं उनमें से तिलका मांझी जी पहले व्यक्ति थे जिन्होंने हमारे देश के लिए, हमारे राज्य के लिए शहीद हुए थे।
आगे देखते हैं, इनका जाति क्या था? इनका जाति था संथाल, जो कि मुर्मू कहलाता है। अब आगे देखते हैं, इनके पिता का नाम था सुंदरा मुर्मू था तिलका मांझी जी के पिता का नाम, और इनका दूसरा नाम था जबरा पहाड़िया, इनका दूसरा नाम था। क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जा सकता है कि जबरा पहाड़िया किस स्वतंत्रता सेनानी का दूसरा नाम है, तो ये क्या है? ये तिलका मांझी जी का दूसरा नाम है। अब आगे देखते हैं, विद्रोह का केंद्र बिंदु कहाँ पर था? तो ये वनचरी जोर, जो कि भागलपुर में स्थित है, यहाँ से इन्होंने विद्रोह किया करते थे। तिलका मांझी विद्रोह में मारे गए अंग्रेज अधिकारी का नाम क्या था? अगस्टस क्लीवलैंड इनका नाम था, और ये एक पुलिस अधीक्षक थे राजमहल क्षेत्र के इलाके से, और तिलका मांझी जी राजमहल क्षेत्र से ही युद्ध लड़ा करते थे। क्लीवलैंड के साथ मुठभेड़ की तिथि क्या थी? तो ये तेरह जनवरी सत्रह सौ चौरासी थी। इस दिन ही तिलका मांझी और क्लीवलैंड के बीच युद्ध हो गया था और जिसमें क्लीवलैंड मारा गया था। तिलका मांझी के जीवन काल में पड़े अकाल, मतलब कब कब इनके जीवन काल में इनके इलाके में अकाल पड़ गए थे, सूखा पड़ गया था, तो ये वर्ष 1770 ईस्वी था और 1777 ईस्वी, ये दोनों साल में यहाँ पर अकाल पड़े थे भागलपुर इलाके में। तिलका विद्रोह की अवधि क्या थी? तो ये सत्रह सौ तिरासी से लेकर सत्रह सौ पचासी तक इन्होंने युद्ध लड़ा था। विद्रोह का स्वरूप क्या था? गुरिल्ला युद्ध, जो कि मैंने पिछले ही स्लाइड्स में डिस्कस कर चुका हूँ कि इसमें किस तरह छापामार युद्ध नीति अपनाया जाता है। जनजातीय समर्थन का प्रतीक क्या था? तो ये सखुआ, जिसे साल भी बोला जाता है, का पत्ता घुमाया जाना, ये है जनजातीय समर्थन का प्रतीक। मतलब जो जो इनको समर्थन करते थे वो क्या करते थे? सखुआ पत्ता को लेकर घूमते थे। अब विद्रोह का कारण क्या था? सिक्कों का प्रचलन शुरू कर अंग्रेज संपोषित साहूकारों द्वारा स्थानीय लोगों पर शोषण किया जाता था, ये विद्रोह का एक मुख्य कारण था। अकाल के समय भी भूखमरी एवं उस दौरान भी अंग्रेजों द्वारा शोषण किया जाता था, ये भी एक मुख्य कारण था विद्रोह का। अब अंग्रेजों द्वारा विलासिता एवं फैशन की विदेशी सामग्रियों को बाजार में जबरदस्ती फैलाना, मतलब जो लोकल इंडस्ट्री है इनको नष्ट किया जाता था अंग्रेजों के द्वारा, और जो विदेश से जो वहाँ के जो सामान बनते थे इंग्लैंड के, वो सामान लाके यहाँ पर बेचा जाता था और वो भी जबरदस्ती बेचा जाता था, और लोकल जो यहाँ के व्यापारी थे उनको इससे काफी नुकसान हुआ करता था, जिसके कारण ये विद्रोह हुआ। अब विद्रोह का महत्व क्या था ये जान लेते हैं। पहला महत्व ये था कि विद्रोह में महिलाओं की पर्याप्त भागीदारी थी, मतलब ये एक ऐसा विद्रोह था इसमें जिसमें कि महिलाओं ने भी अपना भागीदारी निभाया था। और दूसरा महत्व ये है, लोगों की स्वाधीनता के प्रति जागरूकता भी फैल गई इस विद्रोह के कारण।
अब इनके द्वारा क्या-क्या जन कल्याणकारी कार्य किए गए थे वो जान लेते हैं। तो पहला क्या है, व्यवसायिक की पारंपरिक अदला बदली विनिमय के तरीकों को अपनाए रखने पर इन्होंने बल दिया था। मतलब सामान के बदले सामान ही मतलब लेना देना होना चाहिए, ये विनिमय प्रणाली में होता है और इसमें पैसे का यूज नहीं किया जाता है। मान लीजिए आपके पास गेहूं है और आपको चावल की जरूरत है, तो आप किसी वैसे व्यक्ति को चूज करेंगे कि जिनको गेहूं की जरूरत है और उनको चावल बेचने की जरूरत है। तो इस स्थिति में होता है वस्तु विनिमय प्रणाली, मतलब जिसको जो चीज़ की जरूरत होती है वो उस इंसान से कांटेक्ट करता है और जिसको जो चीज़ की जरूरत होती है वो दूसरे इंसान से कांटेक्ट करता है। अब अगला क्या है जन कल्याणकारी कार्य, तो ये अंग्रेजी खजाना या गोदामों को लूटकर गरीबों तथा जरूरतमंदों को बीच बांट दिया करते थे तिलका मांझी जी। और इस प्रणाली को क्या बोला जाता था, रॉबिनहुड प्रणाली भी बोला जाता है। अगला क्या है, आपसी एकता को बनाए रखने पर इन्होंने बहुत ही बल दिया, मतलब लोगों को आपस में कनेक्टेड रखा ताकि कोई भी लोग जो हैं ब्रिटिश के साथ ना हो। हालांकि ये इनके एक लोग था, मतलब एक व्यक्ति था जिन्होंने, जिनका नाम था जबरा, कुछ पहाड़िया सरदार था, उन्होंने इनको पकड़वा दिया था और जिसके कारण इनकी फांसी भी हो गई थी बरगद के पेड़ के नीचे। अब आगे देखते हैं, तिलका को पकड़वाने वाला व्यक्ति कौन था, तो ये है, यही है जिन्होंने ये एकता को नहीं बनाए रखने के कारण इनके द्वारा इनको पकड़वा दिया गया था तिलका मांझी को। तिलका की शहादत तिथि क्या थी और स्थान कौन सी थी वो जान लेते हैं। तो ये शहादत तिथि थी तेरह जनवरी सत्रह सौ पचासी को इनको मतलब फांसी पे लटका दिया गया था बरगद के पेड़ के नीचे, और ये भागलपुर में अंग्रेजों द्वारा बरगद पेड़ पर लटकाकर फांसी दे दी गई थी तेरह जनवरी सत्रह सौ पचासी। ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि तिलका मांझी जी को कब फांसी दे दी गई थी, तो इसका राइट आंसर होगा तेरह जनवरी सत्रह सौ पचासी ईस्वी को। अब आगे देखते हैं, तिलका मांझी से संबंधित कुछ उपन्यास लिखे गए हैं लेखकों के द्वारा, उन सभी को भी जान लेते हैं क्योंकि ये भी एक इम्पोर्टेंट टॉपिक है लेख के क्षेत्र में। तो पहला उपन्यास क्या है, सालगिरह डाके, ये है फर्स्ट उपन्यास जो तिलका मांझी से संबंधित है। अभी इसके बारे में जान लेते हैं। बांग्ला की सुप्रसिद्ध लेखिका महाश्वेता देवी द्वारा ये उपन्यास लिखा गया है और इसमें क्या है कि तिलका मांझी के जीवन और विद्रोह पर बांग्ला भाषा में एक उपन्यास है जिसका नाम है सालगिरह डाके।
अपने इस उपन्यास में महाश्वेता देवी ने तिलका मांझी को मुर्मू गोत्र का संथाल आदिवासी बताया है। मतलब इस उपन्यास में इन्होंने मेंशन किया है कि तिलका मांझी मुर्मू गोत्र से संबंधित हैं और संथाल आदिवासी से संबंधित हैं। इस उपन्यास में हिंदी में सालगिरह की पुकार पर नाम से अनुवादित और प्रकाशित हुआ। मतलब ये हिंदी अनुवाद किया गया है इस नाम पे, सालगिरह की पुकार पर। अब अगला उपन्यास क्या है? हुल पहाड़िया, और ये लिखा गया है राकेश कुमार सिंह के द्वारा ये उपन्यास को लिखा गया है। और इसमें क्या इन्होंने मेंशन किया है? तिलका मांझी जी को जबरा पहाड़िया के रूप में चित्रित किया गया है इस उपन्यास के द्वारा। इसी के कारण तिलका मांझी को जबरा पहाड़िया के नाम से भी जाना जाता है। अब आगे देखते हैं, हुल पहाड़िया उपन्यास 2012 में प्रकाशित हुआ था। इनका प्रकाशन 2012 में किया गया था हुल पहाड़िया का। तिलका मांझी के नाम पर भागलपुर में तिलका मांझी भागलपुर विश्वविद्यालय नाम का एक शिक्षा का केंद्र स्थापित किया गया है। मतलब ये भागलपुर डिस्ट्रिक्ट में ही तिलका मांझी भागलपुर विश्वविद्यालय की स्थापना की गई है, उनके स्मृति पे, उनके जो भी कहें। तो ये था दोस्तों तिलका मांझी से संबंधित महत्वपूर्ण जानकारियां जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है और ये jharkhand के जितने भी एग्जाम्स हैं उन सभी के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो देख लें, एक बार देख लें, दो बार देख लें, हो सके तो नोट्स बना लें ताकि आपको याद रखने में आसानी हो। तो thank you for watching this video. Video को लाइक और शेयर जरूर करें, अपने दोस्तों को ज़रूर बताएं और कमेंट कर ज़रूर करें, बताएं कि कैसा रहा वीडियो। और जो लोग सब्सक्राइब नहीं किए हैं indian_gs को, वो सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि आपको रेगुलर अपडेट मिलती रहे इस चैनल के थ्रू। दोस्तों मैं jharkhand का और भी वीडियो बनाया हूँ जो प्लेलिस्ट में डाला हुआ है jharkhand_gs करके, और jharkhand से रिलेटेड 5000 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को भी मैंने डिस्कस किया हुआ है, उनका भी प्लेलिस्ट बना हुआ है। तो एक बार प्रोफाइल जरूर देख लें और अपने अनुसार उन सभी वीडियो को देखें और अध्ययन करें। Thank you दोस्तों।